नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Dine with Anju में। आज की इस वीडियो में मैं आपको मिस्टी दोई की रेसिपी शेयर करूंगी। ये देखिए, बिल्कुल परफेक्ट, एकदम गाढ़ा ये मिस्टी दोई बनकर तैयार होगा। हर बार आप एकदम परफेक्ट ऐसे मिस्टी दोई बना सकेंगे। सभी टिप्स एंड ट्रिक्स मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी, जिससे आप भी इस तरह का क्रीमी टेक्सचर वाला मिस्टी दोई बनाएंगे। और एकदम थिक है, देखिए कोई पानी नहीं दिख रहा है। कुछ लोगों को बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, वो प्रॉब्लम्स भी बिल्कुल नहीं आएंगी। सभी टिप्स और ट्रिक्स को आप फॉलो करें, वीडियो को पूरा देखें, जिससे कि आप एक ही बार में मिस्टी दोई इतनी परफेक्ट बना सकेंगे। चलिए शुरू करते हैं। उसके लिए सबसे पहले एक खाली बर्तन में छलनी मैंने लगा दिया, उसके ऊपर कॉटन का क्लॉथ, कोई भी साफ कॉटन का क्लॉथ आपने लेना है और उसमें दही, जो नॉर्मल घर में दही होता है, बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, नॉर्मल दही जो है वो लिया है। ये एक कप दही मैंने ले लिया है और इसको हमने इस तरह से लपेट कर रखना है। इसके भी अलग-अलग तरीके हैं कि आप इस तरह से पानी निकाल सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से लपेट के इसको पानी निकाल देना है। जो भी एक्सेस वाटर है वो मैं निकाल रही हूँ और उसके बाद भी इसका पानी पूरी तरह से निकलना चाहिए। उसके लिए आप क्या-क्या कर सकते हैं। सबसे पहले इसको लपेट दीजिए अच्छी तरह से और इसके ऊपर कोई भी भारी वजनदार आप पत्थर रख सकते हैं, इससे चटनी पीसने का पत्थर है या फिर आप कोई डब्बा रख सकते हैं। इस तरह से पानी निकल जाएगा। और अगर आप इस तरह से पत्थर नहीं रखना चाहते, उसके ऊपर वेट नहीं रखना चाहते, तो आप इसको दूसरे तरीके से भी इसका पानी निकाल सकते हैं। वो है कि आप इस तरह से बांधकर कहीं भी साफ जगह पर लटका सकते हैं। आपने देखा मैंने टैप में भी बांध के लटकाया था और ये कैबिनेट में सूखे वाला कपड़ा जो है वो फंसा दिया है, बाउल नीचे रख दिया है ताकि जो भी पानी उसका गिरेगा वो बाउल में गिरेगा, कोई गंदगी नहीं होगी। आप इस तरह से भी इसका पानी निकाल सकते हैं और इसको चार से पाँच घंटे, कम से कम चार से पाँच घंटे इसको बांध कर रखना है। फिर ये इस तरह से बिल्कुल ड्राई दही हमारा तैयार हो जाएगा। हमें ऐसा ही योगर्ट चाहिए इसके लिए। ये देखिए बिल्कुल सूखा है, इसमें पानी बिल्कुल नहीं है। और आप भी इसी तरह से तैयार कीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसमें पानी ना रहे। चलिए अब दूसरा काम करते हैं।
उसके लिए एक पतीले में मैंने ये देखिए बिल्कुल एक छोटी चम्मच बस पानी लिया है। दूध का काम करने से पहले पानी जरूर ऐड करना चाहिए, पर बहुत कम, इसमें पानी का ज़्यादा यूज़ नहीं करना है। और फुल क्रीम दूध एक लीटर मैंने इसमें ले लिया है। अब इसको बॉईल करना हमने, और इसके लिए फुल फैट क्रीम दूध ही ले और बीच बीच में दूध को चलाते रहेंगे ताकि नीचे बिल्कुल भी लगे ना। इस बात का खास ख्याल रखना है। आप देख रहे हैं कि दूध अच्छी तरह से बॉईल हो गया है। अब लगातार इसको चलाते हुए हमें पाँच मिनट तक बॉईल करना है। बस बहुत ज़्यादा इसको नहीं पकाना है, पाँच मिनट तक इसको ऐसे ही बॉईल करना है। उससे थोड़ा सा ये थिक हो जाएगा। ये देखिए बहुत ज़्यादा थिक नहीं है, पर पहले से थोड़ा फर्क पड़ा है। उसमें से आधा दूध मैंने अलग कर लिया है। पहले ही तैयार रखना चाहिए जब हम कैरमल बना रहे हैं। थ्री फोर्थ कप चीनी मैंने ली है और उसको बड़े बर्तन में लेना है, इस बात का खास ख्याल रखना है। और लगातार चलाते हुए तेज आंच पर ही इसको कर लेंगे, बहुत जल्दी तैयार हो जाएगा कैरमल। बस इस बात का बहुत ख्याल रखना है कि बड़ा बर्तन लेना है ताकि आप पर वो छींटे ना आए, आपका हाथ ना जले। जब तक इसमें अच्छा गोल्डन कलर नहीं आ जाता तब तक हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स करते हुए पकाते रहना है। ये बहुत जल्दी तैयार होता है तो इसको बीच में छोड़ना बिल्कुल नहीं है। ये देखिए अच्छा गोल्डन कलर इसका आ गया है। अब जो हमने दूध तैयार किया था, बॉईल किया हुआ ही दूध है, उसको थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे। पर इस वक्त इस बात का बहुत ख्याल रखना है कि आंच बिल्कुल धीमी होनी चाहिए और अगर आपको ज़रूरत लगे तो गैस का बर्नर ऑफ भी कर सकते हैं। और थोड़ा थोड़ा दूध करके इसमें ऐड कर देंगे, मिक्स करते रहेंगे। ये देखिए बॉईल होके ये ऊपर आ रहा है, इसीलिए बड़े बर्तन की बात मैंने कही थी कि बड़ा बर्तन होना चाहिए। बाकी का दूध भी मैं ऐड कर लेती हूँ और फ्लेम को अब हम बढ़ा सकते हैं। तो अब मैंने हाई फ्लेम फिर से कर दिया और बाकी का बचा हुआ दूध भी इसमें ऐड कर दिया। अब इसको ऐसे ही फिर से पाँच मिनट के लिए पकाना है हमने, बस ज़्यादा नहीं, पाँच मिनट के लिए। और इस वक्त आप टेस्ट करके भी देख सकते हैं कि इसमें मीठा ठीक है या नहीं। अगर आपको मीठा कम लगे तो चीनी और ऐड कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि दो चम्मच चीनी मैंने और ऐड की है इसमें। मीठा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही ऐड करें। आप कम पसंद करते हैं तो कम ऐड करें और अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आप चीनी और भी ऐड कर सकते हैं।
अब ये देखिए, अच्छी तरह से पाँच मिनट तक ऐसे पकाते हुए मुझे हो गए हैं। अब गैस का बर्नर हमने ऑफ कर देना है और इसको थोड़ा ठंडा होने देना है। बस अब इसको ऐसे ही ठंडा होने देंगे, फ्रिज में नहीं रखना है, इस बात का ख्याल रखें कि ऐसे ही रूम टेम्परेचर पर आने दें। अब जो हमने दही तैयार किया था वो बिल्कुल पानी निकाल लिया था उसका, उस दही को इस तरह से फेंट लेना है ताकि ये क्रीम की तरह बिल्कुल तैयार हो जाए। और अब इसमें ये धीरे-धीरे दूध हमने ऐड करना है, पर याद रखिए दूध का टेम्परेचर इतना होना चाहिए कि जब आप उंगली डबो कर देखें तो आपकी उंगली पे बहुत ज़्यादा गर्म नहीं लगना चाहिए। इस वक्त हमने ये ऐड करना है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, बस जैसे नॉर्मल गुनगुना दूध होता है उतना होना चाहिए। और अगर आपका दूध ये मिक्स करते हुए बिल्कुल ठंडा हो जाए तो जो पतीले में दूध बचा था उसको हल्का सा गर्म दोबारा कर सकते हैं, पर जो दही मिक्स कर दिया है उसको गर्म दोबारा नहीं करना है। अब किसी भी मिट्टी के बर्तन में आप इसको जमाएंगे तो बहुत अच्छा जमेगा। अगर आपके पास मिट्टी का बर्तन नहीं है तो कोई बात नहीं, आप स्टील के नॉर्मल बर्तन में भी जमा सकते हैं। ये देखिए, रात भर के लिए अब इसको जमने के लिए मैंने रख दिया था और उसके बाद देखिए अब मैं हिलाकर दिखाती हूँ इसको, तो उतना सख्त नहीं है। ये देखिए, बिल्कुल सख्त हमारा मिस्टी दोई नहीं बना है। इस वक्त हमने इसको बेक करना है। ये बिल्कुल परफेक्ट बनाने के लिए इस तरह से किसी भी पतीले में, कुकर में, कढ़ाई में जाली लगाकर अपना मिस्टी दोई वाला बर्तन, उसके ऊपर फॉइल पेपर, एल्युमिनियम फॉइल जो होता है वो कवर कर देना है और उसके को ढक कर अच्छी तरह से धीमी आंच पर हमें इसे बेक करना है। गैस पर इसको चढ़ा दिया है, बिल्कुल आंच कम होनी चाहिए, इस बात का खास ख्याल रखेंगे कि हमारी गैस की फ्लेम धीमी होनी चाहिए और 10 मिनट तक इसको बेक करना है। बिल्कुल फ्लेम को कम रखेंगे और 10 मिनट के लिए इसको ऐसे ही बेक होने देंगे। और 10 मिनट होने के बाद गैस का बर्नर हमने ऑफ कर देना है और इसको ऐसे ही 15 से 20 मिनट के लिए ढककर रखा रहने देंगे। उसके बाद ही इसको निकालेंगे। अब 15 से 20 मिनट पतीले में ही मैंने रखा हुआ उसको छोड़ दिया था। फिर उसको थोड़ा रूम टेम्परेचर पर आने देते हैं और उसके बाद इसको फ्रिज में बिल्कुल चिल्ड हमने कर लेना है। अगर हम चिल्ड नहीं करते हैं तो क्या होता है, चलो ये भी मैं आपको दिखाती हूँ कि हमने उसको रूम टेम्परेचर पे ठंडा तो किया पर फ्रिज में नहीं रखा है, तो देखिए ऊपर हल्का हल्का ऐसे पानी आता है। तो ये भी नहीं होना चाहिए। जब आप मार्केट से खरीदते हैं तो इस तरह से पानी बिल्कुल नहीं दिखता है मिस्टी दोई में। तो इसको हमें फ्रिज में बिल्कुल चिल्ड कर लेना है और उसके बाद देखिए कैसा दिखता है।
ये देखिए, एकदम परफेक्ट दिख रहा है, कोई पानी नहीं है इसमें। आप इसको उल्टा भी करेंगे बर्तन को तब भी ये बिल्कुल नहीं निकलेगा। और ये देखिए, मैं चम्मच से भी इसको निकाल कर दिखाती हूँ, ये एकदम गाढ़ा जमकर तैयार हुआ है। ये देखिए, इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं, बिल्कुल क्रीमी जैसा होना चाहिए, एकदम परफेक्ट। ये देखिए, बिल्कुल परफेक्ट टेक्सचर ऐसा ही हमें चाहिए। आप इन सब टिप्स और ट्रिक्स को अपनाएंगे तो हर बार मिस्टी दोई बहुत ही परफेक्ट बनाएंगे। भले ही आप पहली बार बनाना चाहते हो, ये पहली बार में भी परफेक्ट बनेगा। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.